Chapter 239 के लीक्स आ गए हैं और यहाँ गेगे ने हमारे साथ फ्रॉड किया है। अब इससे पहले मैं आपको बताऊं कि फ्रॉड कैसे हुआ, मैं आपको एक स्पॉइलर वार्निंग दे देता हूं, जिन्हें नहीं देखनी वीडियो, स्पॉइलर नहीं चाहिए, यही बंद कर दो, you have been warned. तो पिछले चैप्टर के एंड में हम हिगुरामा और इटाडोरी को बैटलफील्ड में आते देखे थे और हमारी एक्सपेक्टेशन थी कि ब्रेक के बाद चैप्टर 239 में मस्त वाली लड़ाई होगी। लड़ाई हुई, लेकिन सुकुना, इटाडोरी या हिगुरामा की नहीं, बल्कि केंजाकू की, वो भी किसी रैंडम लोगों से।
ये बहनचोद सारे मिलके हमको पागल बना रहे।
मतलब पिछले कई चैप्टर से केंजाकू का कोई अता पता नहीं था और अभी अचानक रैंडमली वो टपक गया, वो भी ब्रेक के बाद। भैया हमें सुकुना और इटाडोरी की मुक्केबाजी देखनी थी, इस केंजाकू को तो बाद में भी दिखा सकते थे, ऐसे क्यों फ्रॉड किया हमारे साथ। खैर जो हुआ सो हुआ, मैं आपको ये बता देता हूं कि चैप्टर 239 में क्या क्या इवेंट्स हुए हैं। वैसे ये वीडियो फ्रॉड नहीं होगी, चैप्टर में जितना माल है ना उससे ज्यादा मैं आपको दूंगा माल, और हाँ कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत ये चैप्टर इंपॉर्टेंट भी है। तो चैप्टर की शुरुआत में हम एक लड़की को भागते देखते हैं और ये बंदी एक पुराने जमाने की सॉसरर है जो कि रीइंकार्नेट हुई है ड्यूरिंग कलिंग गेम। ये बंदी केंजाकू पे गुस्सा है क्योंकि फिलहाल केंजाकू सभी सॉसरर्स को ढूंढ ढूंढ के पेल रहा है क्योंकि उसे कलिंग गेम को खत्म करना है। तो ऑफ कोर्स केंजाकू इस लड़की को भी मारने वाला है, तभी तो ये भाग रही है। इसके बाद हम इस बंदी को जेलीफिश टाइप के कर्स में फंसते देखते हैं एंड यहां एंट्री होती है केंजाकू की। ऑफ कोर्स वो जो कर्स में फंसी थी वो केंजाकू का ही कर्स होगा। केंजाकू यहाँ कहता है कि तुम निकम्मे सॉसरर्स मेरे लिए बस पानी और सीजनिंग की तरह हो, अगर फ्लेवर कम है तो सीजनिंग ऐड करो, फ्लेवर ज्यादा है तो उसे डाइल्यूट करो। बेसिकली केंजाकू का कहना था कि मुझे तुम जैसे सॉसरर्स की कोई जरूरत नहीं है, अपना काम निकलवाना था तो रीइंकार्नेट किया, अब काम खत्म करना है तो तुम्हें मैं उड़ा दूंगा। केंजाकू then reveal करता है कि वो सारे रीइंकार्नेटेड सॉसरर्स पे कर्स्ड ऑब्जेक्ट अप्लाई किया है और जो भी अवेकेंड सॉसरर्स थे उनके ऊपर वो कर्स सिंबल अप्लाई किया है। क्यों? ताकि केंजाकू उन सबको इजीली ट्रैक कर सके। इस पॉइंट पे ये बंदी ऑलरेडी मारी जा चुकी थी और वहां एंट्री होती है हाजे नोके की और वो केंजाकू से कहता है कि भैया वो बंदी मर गई, अभी भी अपने आप से बात कर रहे हो क्या, बड़बड़ाए जा रहे हो। अब मुझे पता है कि आप पूछोगे हाजे नोकी कौन है, मैं बताऊंगा आपको, बोला था ना थोड़ा एक्स्ट्रा माल भी दूंगा। तो वेल ऑफ कोर्स ये भी एक रीइंकार्नेटेड सॉसरर है जो कि रेजी स्टार के ग्रुप को ज्वाइन किया था ड्यूरिंग कलिंग गेम। अब रेजी स्टार कौन? वही जिसके शरीर पे ढेर सारे रिसीट्स थे, मेग्यूमी उससे लड़ा था, हॉलो विकर बास्केट टेक्निक था उसका, उस पर कभी और बात करेंगे। अभी बस हाजे नोकी के बारे में इतना जान लो कि उसकी जो टेक्निक है उसकी मदद से वो अपने शरीर के किसी भी पार्ट को डिटैच करके उसे एक बॉम्ब की तरह एक्सप्लोड कर देता है एंड then of course वो रिवर्स कर्स टेक्निक का इस्तेमाल करके उस पार्ट को रीग्रो भी कर लेता है। इन जनरल हाजे नोकी अपना दांत जो है ना वो डिटैच करके किसी पे फेंकता है एंड then उसे एक्सप्लोड कर देता है।
और इस टेक्निक को पता है क्या कहते हैं? एक्सप्लोडिंग फ्लैश। खैर कमिंग बैक टू मांगा, हाजेनोकी केंजाकू से कहता है कि बेटा तुम सबको यहाँ कलिंग गेम वाले सॉर्सरर्स को पेले जा रहे हो, ये क्या तरीका हुआ? तो केंजाकू कहता है कि मैं सिर्फ उनसे ही दोस्ती करता हूं जो कि मेरे सेम लेवल के हो या फिर वो मुझे बोर ना करें। Then हाजेनोकी कहता है कि मुझे दोस्ती वोस्ती से भरोसा उठ गया भैया, स्पेशली उन लोगों पे तो एकदम भरोसा मत करना जिसके बाल लंबे होते हैं। हाँ, यहाँ लगता है रेजी के बारे में बात कर रहा है या फिर केंजाकू के बारे में, दोनों के बाल लंबे हैं। जो भी हो ये दोनों और बकवास करते हैं, जिसके बाद दोनों अपने अपने डिवाइस में गोजो और सुकुना का फाइट देखने लगते हैं। इस पॉइंट पे गोजो सुकुना द्वारा काटा जा चुका है एंड केंजाकू कहता है कि got a good looking face there. ये वो शायद अपने गोजो को कह रहा है क्योंकि ऑब्वियसली गोजो अपना हैंडसम है, लेकिन इस हैंडसमनेस का क्या फायदा जब आप इस दुनिया में रहे ही नहीं। खैर अब केंजाकू कहता है कि अच्छे साइड पे जो सॉर्सरर्स हैं उन पे हमला अभी भी नहीं किया जा सकता क्योंकि उनके पास री अवेकेंड माकी जेनिन है जो कि अब तोजी जैसी हो गई है। Then मेमे के छोटे भाई उई उई के पास भी शायद स्पेशियल टेलीपोर्टेशन जैसी कोई कर्स टेक्निक है। तो उई उई और फिजिकली गिफ्टेड माकी के कारण ही अभी उनके खिलाफ कुछ भी प्लान करना थोड़ा खतरे से खाली नहीं है। यहां हमें पता लगता है कि केंजाकू अपने कुछ कर्सेस को शिंजुकु में छोड़ा है मॉनिटरिंग का काम करने के लिए। बेसिकली अगर कोई भी शिंजुकु से निकलता है तो केंजाकू को पता लग जाएगा क्योंकि the amount of cursed energy सभी सॉर्सरर्स का मिलके है वो डिफरेंशिएट करेगा और केंजाकू जान जाएगा। इसका मतलब समझे थे केंजाकू को एग्जैक्टली पता है कि शिंजुकु में कितनी कर्स्ड एनर्जी है और मान के चलो यूटा जैसा कोई बंदा बाहर निकलता है जिसके पास भरपूर कर्स्ड एनर्जी है तो लेवल गिरेगा, केंजाकू को खबर हो जाएगी। मोरओवर केंजाकू अपने कर्सेस का साइट भी शेयर कर सकता है। द होल पॉइंट is कि केंजाकू भले ही यहाँ सॉर्सरर्स को मार रहा है लेकिन उसका ध्यान हर जगह है कि भैया अच्छे वाले सॉर्सरर्स किधर हैं, गोजो सुकुना की लड़ाई में क्या हो रहा है, सब वो मॉनिटर कर रहा है।
ठीक है, समझ गया।
तो इतना सा बकवास करने के बाद केंजाकू हाजेनोकी पे हमला कर देता है और हाजेनोकी अपना दांत फेंक के उसे एक्सप्लोड करके यहां से भागने की कोशिश करता है, लेकिन केंजाकू के कर्सेस भैया हाजेनोकी को घेर लेते हैं और यहां पे केंजाकू थोड़ा सा अपना प्लान हमें बताता है। बेसिकली केंजाकू अब कलिंग गेम्स को खत्म करना चाह रहा था, जिसके लिए उसे सारे प्लेयर्स को एलिमिनेट करना होगा, ऑफ कोर्स एक्सेप्ट सुकुना और वो खुद। याद है ना बाइंडिंग वाव, ऐसा ही कुछ था। तो इसी बाइंडिंग वाव के तहत केंजाकू तेंगेन सामा का मर्जर शुरू कर देगा। किसके साथ? पूरे जापान के लोगों के साथ। केंजाकू कहता है कि वो ऐसा कई सालों से करना चाह रहा था and it would be interesting to see कि आगे क्या होगा। और जो चीज आपको इंटरेस्टिंग लगती है उसी को तो पूरा करना जिंदगी का मकसद होता है। तो ये सब ज्ञान पेलने के बाद केंजाकू हाजेनोकी को पेल देता है, लेकिन हाजेनोकी मरने से पहले एक बहुत ही मस्त बात बोलता है। वो केंजाकू से कहता है कि अपनी क्यूरियोसिटी की जो चुल है ना उसको खत्म करने के लिए रोज सुबह अपनी टट्टी देखा करो। हैं टट्टी? <laughs> ये कैसी बात हुई भाई? सही है, मरते मरते गाली दे गया, लेकिन तभी वहां पे एंट्री होती है ताकाबा की। अब आप पूछोगे ताकाबा कौन? वेल, ताकाबा एक गजब का अवेक एंड न्यू एज सॉसरर है जिसकी टेक्निक है कॉमेडियन। कॉमेडी ऐसी टेक्निक? जी हाँ, तो बेसिकली ताकाबा को अगर कुछ भी फनी लगता है तो वो रियलिटी बन जाएगा। मजाक नहीं कर रहा, ये बहुत ही ओपी टेक्निक है अगर इसका इस्तेमाल ठीक ढंग से किया जाए तो। खैर बैक टू लड़ाई, केंजाकू ताकाबा पे ये बोल के तुरंत हमला कर देता है कि मुझे ये अवेकेंड सॉसरस में इंटरेस्ट नहीं है एक्सेप्ट हिगुरामा। मतलब केंजाकू भी जानता है कि हिगुरामा एक तोप है, काफी पावरफुल है, लेकिन वो ताकाबा को थोड़ा कम आंक लिया, क्योंकि भाई केंजाकू के बढ़िया वाले अटैक को ताकाबा एकदम से सरवाइव कर गया था। केंजाकू खुद आश्चर्य में था कि भैया ये बंदा मेरे इतने पावरफुल हमले से बच कैसे गया। I mean ताकाबा कुछ अलग तो है, क्योंकि केंजाकू के हमले से ताकाबा को डैमेज तो हुआ था, लेकिन समहाउ ताकाबा एक ऐसा सिनेरियो क्रिएट कर दिया जहां उसे डैमेज नहीं हुआ। केंजाकू पूरा कंफ्यूज है, लेकिन हम जानते हैं कि ताकाबा ऐसा कैसे किया होगा। उसे ये कॉमिक लगा होगा एंड then वो इस चीज को रियलिटी बना दिया होगा जहां वो डैमेज नहीं है, मुझे ऐसा लगता है। खैर यहाँ ताकाबा चिल्लाता है कि साले मुझ पे हमला करेगा, मैं तेरे को माफ नहीं करेगा, तेरे को जेल भेजेगा। Chapter 239 के एंड में ताकाबा कहता है कि इस दुनिया में कई चीजों को लेकर लोग एक्साइटेड होते हैं, लेकिन सबसे बड़ी एक्साइटमेंट तब आती है जब एक एंटरटेनर जिसका काम था सिर्फ नंबर्स पूरे करना, वो मेन शो को चलाना शुरू कर दे। कहने का मतलब कि ताकाबा जो कि एवे ही एक प्लेयर था, वो अब मेन शो को चलाएगा क्योंकि वो स्टेज पे है, और इस पॉइंट पे केंजाकू भी उसको सीरियसली लेने लगा था। यहीं पे Chapter 239 खत्म। तो दोस्तों ये थे Chapter 239 के लीक्स, और ध्यान रहे कि चैप्टर अभी तक ऑफिशियली नहीं आई है, यानी कि ये लीक्स इधर उधर हो सकते हैं। वैसे लीक सही होते हैं लेकिन ट्रांसलेशन हमेशा काफी गलत होता है, तो हाँ जो भी यहाँ गलती हुई होगी वो जब सही ट्रांसलेशन आ जाएगी मैं आपको अपडेट कर दूंगा। फिलहाल के लिए अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करें, साथ ही हमें Discord पे फॉलो करें, Instagram पे फॉलो करें, हमारे नए चैनल Logimation को सब्सक्राइब करें, सबका लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, और चैनल पे नए हो तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। I'll see you guys in the next one. Peace out.